कि पीपल की जड़ में मांद आए तरह कि शनिवार के दिन जो पीपल के व्रक्ष में सरसों के तेल का दीप लगाता है उसको शनी कभी परिशान नहीं करता है एक बात हमें सा ध्यान रखिएगा मान लो अगर कोई भारी रोग ऐसा शनी महाराज के कारण हो गया हो अच्छे का करते करते उल्टे हो रहा है होते किसी किसी के साथ में वेपरित परिस्थिति आ जाती है अच्छा करने जाओ गुरा हो जाता है कि अच्छा करम करने जाओ गुरा हो जाता है तो पीपल के ब्रक्ष की जो चाल होती है उस चाल को घिस कर चंदन बना कर अगवान संकर का इसना का तिलक भगवान शंकर को लगा लो और उसी का थोड़ा सा भाग अपने कंठपत मस्तक पर लगाना प्रारम कर दो धीरे धीरे जो विपरित दशा है वो सुधरना प्रारम हो जाती है और नाम यादर ना पिपलेश्वर जम के बोलिए पिपलेश्वर